तो आप देखिए छोटा नागपुर पठार से इधर हजारीबाग पठार के आसपास, छोटा नागपुर पठार, छोटा नागपुर पठार से आप देखिए यहाँ निकलती है दामोदर और झारखंड होते हुए ये वेस्ट बंगाल जाती है। झारखंड होते हुए दामोदर नदी महत्वपूर्ण है, जिसको आप देखते हैं बंगाल का शोक, जैसे कोशी को बिहार का शोक कहा जाता है, वैसे दामोदर जो नदी है उसको बंगाल का शोक कहा जाता है। ठीक है, उसको एक जैविक मरुस्थल की तरह भी संज्ञा दिया जाता है, क्योंकि क्या है, बहुत सारे देखिए दामोदर जो क्षेत्र है वो आप पूरा दामोदर नदी घाटी क्षेत्र क्या है, वो एक प्रकार से कह लीजिए एक औद्योगिक क्षेत्र है। क्या है? औद्योगिक, औद्योगिक क्षेत्र है पूरा का पूरा क्षेत्र। और इस, इसी पर देखिए डीवीसी दामोदर नदी पर ही दामोदर वैली कॉरपोरेशन, दामोदर घाटी निगम परियोजना स्थापित है, जो बहुउद्देशीय परियोजना है। और वहाँ क्या है, बिजली उत्पादन काफ़ी है। हम कहें ना आपसे, जब आप बिजली विद्युत उत्पादन की हम लोग बात करेंगे, बहुउद्देशीय परियोजना तो अलग से पढ़ेंगे, लेकिन आप देखिए महत्वपूर्ण नदी है तो इसलिए चर्चा कर रहे हैं दामोदर। दामोदर जो एरिया है, दामोदर नदी वाला, हमने कहा ये छोटा नागपुर पठार से वेस्ट झारखंड से निकलती है और झारखंड होते हुए पश्चिम बंगाल में बहते हुई, ठीक है, ये जाएगी और हुगली का जो मुहाना है, देखिए हुगली, हुगली उसी नदी के पास वहां जाकर मिल जाएगी। हुगली का जो मुहाना है, ठीक है, जहां गिरती हुगली का डेल्टा है, वहीं जाकर ये मिलती है। कौन सी? दामोदर नदी। तो इसको जैविक मरुस्थल भी कहते हैं। हमने कहा इसको बंगाल का शोक भी कहा जाता है। बहुत बाढ़ आती थी इसमें, हालांकि जब से दामोदर वैली कॉरपोरेशन, दामोदर घाटी निगम बना तब से कुछ कंट्रोल हुआ, लेकिन उसकी अलग और प्रकार की समस्याएं शुरू हो गई हैं। जब हम लोग बहुउद्देशीय परियोजना पढ़ेंगे तो बताएंगे। तो ये वाला जो है ये भी आप एक क्षेत्र देखिए महत्वपूर्ण, ठीक है। तो ये सब नदियां हैं, ये सब क्या है, महत्वपूर्ण नदियां हैं। बाकी यहाँ आप लूनी नदी आप जानते हैं कैसी नदी है, जो कि सागर तक नहीं पहुंच पाती। देखिए लूनी का नाम आपने सुना होगा, लूनी अरावली जो आप देख रहे हैं, अरावली रेंज, अरावली रेंज के उत्तरी भाग से निकलती है राजस्थान में, राजस्थान बांगर होते हुए यहाँ देखिए आती है और ये कच्छ के रण के आसपास आकर सूख जाती है, यहीं मिल जाती है। यानी लूनी नदी जो है राजस्थान की एक नदी है और ये हमने कहा कि सागर तक नहीं पहुंच पाती। अरावली के, हमने कहा अरावली के उत्तरी भाग से, उत्तर पश्चिमी भाग से निकलती है और ये गुजरात में कच्छ के रण तक आते आते यहाँ क्या है, उसमें सूख जाती है। यानी सागर तक इसका जो है, सागर तक ये नहीं पहुंच पाती। तो ये जो है एक प्रकार से आप कह लीजिए कि एक ऐसी नदी है जो सागर तक नहीं पहुंच पाती है। तो अब इसमें क्या होगा, कभी अगर बादल फटने की घटना हो वहाँ या वर्षा ज़्यादा हो तो अचानक क्या होता है, इसमें बाढ़ की स्थिति उत्पन्न हो जाती, क्योंकि निकास, जल निकासी नहीं है, सागर तक मिली नहीं है, तो उसमें क्या होगा, ओवरफ्लो होगा और बाढ़ की स्थिति उत्पन्न हो जाएगी। तो लूनी जो नदी है वो भी कई बार बाढ़ का कारण बनती है। हालांकि वैसे तो आप जानते हैं उसमें जल का अभाव रहता है क्योंकि राजस्थान सूखा क्षेत्र है, लेकिन चूंकि सागर तक हमने कहा नहीं पहुंची है तो कभी अगर बहुत प्रबल वर्षा होती है, क्योंकि बादल फटने की घटना आपको बताएंगे जिसमें प्रबल या मूसलाधार वर्षा होती है, तो अगर जल निकासी न हो तो क्या है, बाढ़ की स्थिति उत्पन्न हो जाती है। चलिए, तो ये सब नदियों के बारे में आपने पढ़ा, विस्तार से देखा, आपने जो महत्वपूर्ण नदियाँ हैं सारी नदियों के बारे में एक एक करके आपने देखा, समझा, ठीक है। और बहुत छोटी छोटी और कई सारी नदियाँ हैं, जैसे उड़ीसा में पश्चिमी घाट, जो पूर्वी घाट है उड़ीसा में, याद रखिएगा कभी पूछे, उड़ीसा में पूर्वी घाट से, ठीक है, एक आप देखिए वंशधारा और नागावली, नागावली वंशधारा इस प्रकार की नदियां हैं, ठीक है। वंशधारा उड़ीसा, आप देखिए उड़ीसा, वंशधारा, नागावली, इधर उड़ीसा और इधर जो आपका एरिया है ये पूर्वी घाट वाला एरिया, पूर्वी घाट वाला जो एरिया है इधर की तरफ जो है ये पूर्वी घाट से निकलकर बंगाल की खाड़ी में गिरती हैं, छोटी छोटी नदियां हैं, ठीक है। तो ये नदियों के बारे में हुआ महत्वपूर्ण चर्चा पर चर्चा। आगे बढ़ा जाए, चलिए। तो ये नदियों के बारे में चर्चा हुई। बाकी हमने कहा कि जो भी बहुउद्देशीय परियोजना है उनको जल विद्युत का जब निर्माण देखेंगे तो वहाँ उसको ध्यान से समझेंगे, जब ऊर्जा वाला सेक्टर देखेंगे तो उसको देखेंगे। चलिए वेरी गुड प्रियंका, गौरव, अंशिका, चलिए वेरी गुड, आगे बढ़ा जाए। अब देखिए आइए आज बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक पर अब आगे बढ़ेंगे और मानसून आपको समझाएंगे। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बहुत ध्यान से समझिएगा। लगभग एक घंटे का टाइम हम लोगों के पास अभी है और उस एक घंटे में बहुत विस्तार से चर्चा होगी और समझने का प्रयास करिएगा मानसून को, ठीक है। तो बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक है, बहुत ध्यान से इसको समझिएगा। मानसून क्या है, किस किस प्रकार से भारत में इससे वर्षा का वितरण होता है, दक्षिण पश्चिम मानसून क्या है, उत्तर पूर्वी मानसून और मानसून को प्रभावित करने वाले बहुत सारे कारक हैं, हम लोग देखेंगे। तो बहुत बड़ा टॉपिक है ये मानसून। तो आइए हम लोग मानसून देखते हैं। चलिए चलिए मानसून, ठीक है, <clears throat> मानसून। तो तैयार हो जाइए और सारी बातें ध्यान से एक एक करके ध्यान से इन सारी बातों को समझिए। बहुत ही महत्वपूर्ण चर्चा है मानसून, हमने कहा बहुत ही महत्वपूर्ण चर्चा है। चलिए अब देखिए मानसून एक ऐसा टॉपिक है, हमने कहा बहुत बृहद। सामान्य तौर पर जब आप बात करते हैं तो क्या बात करते हैं? जब आप सामान्यतः बात करते हैं मानसून की तो आप वर्षा के संदर्भ में बात करते हैं। चलिए बहुत साधारण से हम लोग कठिन की तरफ चलेंगे, साधारण से कठिन की तरफ हम लोग चलेंगे। हमने कहा सामान्य जब बात करते हैं मानसून तो मानसून से आप क्या समझते हैं? सामान्यतः जब मानसून होता है तो आपके दिमाग में क्या आता है? एक सामान्य व्यक्ति के दिमाग में क्या आता है? वर्षा।
जब मानसून की बात होगी तो वर्षा उसके दिमाग में आता है वर्षा। और ये वर्षा कब होती है? गर्मियों में, सर्दियों में? तो आप कहेंगे मुख्यतः गर्मियों में। और उसमें भी आप कहेंगे मुख्यतः जो है, यानी सामान्य संदर्भ में हमने कहा, सामान्य लेते हैं, सामान्यतः वर्षा की बात दिमाग में आती है। और हमने कहा मुख्य रूप से कब? गर्मियों में वर्षा, गर्मियों में जो वर्षा हो। और इसमें भी अधिकतर आप कहते हैं जून का इंतजार आप करते हैं कि जून के आसपास मानसून आएगा, ठीक है, केरल में आप सुनते हैं। जो सामान्य बातें हमने कहा पहले वहां से लेकर हम लोग कठिनता की तरफ चलेंगे, ताकि आपको दोबारा कभी मानसून में कोई दिक्कत न हो। इससे आप जो भी कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन हो चाहे फैक्चुअल क्वेश्चन हो आप उनको बता सकें। इसलिए मैंने कहा बहुत साधारण तरीके से हम लोग विशिष्टता की तरफ या विशेष की तरफ बढ़ेंगे। तो वर्षा है हमने कहा गर्मियों में, और सामान्यतः आप देखेंगे जून का इंतजार करते हैं, जून जुलाई अगस्त सितंबर, जून से लेकर क्या है सितंबर तक आप कहते हैं, सितंबर लगभग चार महीने, जून जुलाई अगस्त सितंबर लगभग क्या है चार महीने तक जो है, चार महीने की वर्षा आप देखते हैं, ठीक। और क्या देखते हैं आप, और क्या समझते हैं? तो हमने कहा एक तो आपके दिमाग में आता है वर्षा, दूसरा जब आप मानसून कहते हैं तो आपके दिमाग में क्या आता है? तो आपके दिमाग में दूसरा जो आता है वो आता है कृषि। संबंध में क्या आता है? कृषि। इसका तात्पर्य क्या है? हमने कहा दूसरा क्या आता है? कृषि आता है। क्या आता है? कृषि आता है। तो कृषि का तात्पर्य क्या है? कृषि। दूसरा क्या आता है आपके दिमाग में? कृषि आता है। इसका मतलब हमारी जो कृषि है वो मानसून पर काफी कुछ निर्भरता, निर्भर है। क्यों आता है ये? क्योंकि कृषि क्या है, ये मानसून कृषि की जो है क्या है, मानसून पर निर्भरता है। भारत में कृषि की मानसून पर निर्भरता देखते, निर्भरता। इसके साथ साथ आप ये भी देखते हैं, आप कहते हैं कि भारत में जो कृषि है वो मानसून के साथ जुआ है। कृषि क्या है? मानसून के साथ जुआ है। तो एक तो कृषि जो है वो मानसून पर हमारी निर्भर है सिंचाई के लिए, यानी सिंचाई तो कृत्रिम तरीका हो गया, यानी जल के लिए, बिना फसल जल के आप जान ही रहे हैं, बिना मृदा में नमी के, बिना जल के उपलब्ध कराए क्या फसल होगी। तो हमने कहा कि ये सामान्य तौर पर यह है कि जो हमारे, चूंकि वैकल्पिक व्यवस्था इतनी अधिक अभी नहीं है पूरे देश में, ठीक है, मैदानी क्षेत्रों में मान लीजिए नहर है, कुछ और डेल्टाई क्षेत्रों में, लेकिन नहरों का विकास पूरी तरह से नहीं हुआ। तो हमने कहा कि कृषि अभी भी क्या है, मानसून पर निर्भर है, और इसीलिए आप कहते हैं भारतीय कृषि मानसून के साथ जुआ है। तो इसका मतलब क्या कि मानसून का क्या कैरेक्टर निकल के आता है कि अगर जुआ है तो मतलब क्या, तो जुआ क्या होता है, अनिश्चित होता है, कभी जीते कभी हारे। इसका मतलब मानसून का एक और दिमाग में ख्याल हमारे आता है कि मानसून निश्चित नहीं है, इसका मतलब अनिश्चितता, अनिश्चितता, यह अनिश्चित है। मानसून क्या है? अनसर्टेन है, ये भी समझ में आता। तो हमने कहा जब मानसून नाम लेते हैं तो दिमाग में आता है वर्षा। वर्षा कब? गर्मियों में। फिर हमने कहा कृषि से इसका संबंध समझ में आता है कि बिना कृषि के, बिना वर्षा मानसून के कृषि अच्छी नहीं होती है, ठीक है। फिर हमने कहा अनिश्चितता समझ में आती है। क्या आता है? अनिश्चितता। एक अनिश्चित है ये, मानसून अनिश्चित है क्योंकि हर साल नहीं आता, ठीक है, हर साल इतना नहीं आता, ये सब आप देखते हैं। इसके साथ साथ आप देखते हैं कि जाहिर सी बात है कि मानसून जो है, अगर कृषि मानसून जो है कृषि को प्रभावित करेगा तो जाहिर सी बात है इसका मतलब इसका संबंध किससे है? मानसून का संबंध कह लीजिए किससे है? वित्त से या आर्थिक व्यवस्था से भी। इसका मतलब इससे इसका संबंध अर्थव्यवस्था से भी, ठीक है। जैसे आप देखे होंगे एक स्टेटमेंट कभी-कभी आप सुने होंगे, थोड़ा सा पढ़िए लिखिए देखेंगे सुनेंगे तो कहा जाता है कि इंडियन जो मानसून है, ठीक है, उसको भारत का वित्त मंत्री भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? भारत का वित्त मंत्री। तो वित्त मंत्रालय का काम, काम क्या है? देश की अर्थव्यवस्था को संभालना, ठीक है, देश की अर्थव्यवस्था को सुचारू रूप से चलाना। तो इसका मतलब क्या है कि मानसून भारतीय अर्थव्यवस्था को प्रभावित करता है। तो किस रूप से करेगा? बहुत सारे तरीके हो सकते हैं, ठीक है, लेकिन मूल कारण क्या होगा? कृषि को प्रभावित करके। तो अगर मानसून बढ़िया है तो कृषि बढ़िया होगी। कृषि क्या होगा आगे बात करेंगे बहुत सारे, ठीक है। कृषि एक तो खाद्यान्न का उत्पादन, फूड सिक्योरिटी, खाद्य सुरक्षा से संबंधित है, साथ ही बहुत सारे उद्योगों के लिए कच्चा माल जैसे कपास कहिए, गन्ना कहिए या और भी बहुत सारी चीज़ें, उद्योगों के लिए कच्चा माल भी प्रोवाइड कराएगा, ठीक है, एक रोजगार भी प्रोवाइड कराता है। तो कुल मिला जुला कर बहुत क्या है, बहुत ही महत्वपूर्ण है। नदियों में जल की, जल की जो है उपलब्धता सुनिश्चित करेगा, जिससे सिंचाई वगैरह का काम भी क्या है विस्तार से हो पाएगा, ठीक है। जो जल है, ग्राउंड वाटर लेवल, उसको मेंटेन रखने में मदद करेगा, बहुत सारी बातें, ठीक है, वनस्पतियों आदि सबको प्रभावित करता है। तो हमने कहा अर्थव्यवस्था, अर्थव्यवस्था से भी क्या है मानसून का संबंध है, ये भी हमको समझना, ठीक। तो ये सब हम, हमने कहा कि एक सामान्य दिमाग में आते हैं। और भी क्या आता है, आप बहुत सारी देखते हैं त्योहार लोग मनाते हैं फसलों के संदर्भ में मानसून से जुड़ा। तो मानसून कहीं ना कहीं हमारी संस्कृति को भी प्रभावित करता है, हमारी संस्कृति और समाज पर भी इसका प्रभाव, हमारी संस्कृति और समाज से भी संबंधित। बहुत सारा आप देखिए फसलों का जो त्योहार मनाते हैं, ठीक है, मानसून की वजह से है। मानसून, मानसून न आए तो फसल अच्छी ना हो, त्योहार क्या मनाएंगे। तो मानसून क्या है, अपने आप में एक उत्सव है। जैसे आप समझिए कि जैसे कोई अपने किसी प्रियजन का बड़ी बेसब्री से इंतजार करता है, किसी प्रिय का, जैसे आप मान लीजिए अपने किसी प्रिय का बहुत बेसब्री से इंतजार करते हैं, वैसे ही पूरे भारत में, पूरे भारत में मानसून का बेसब्री से इंतजार रहता है, ठीक है। यानी मानसून एक ऐसा फेनोमेना है, किसी क्रियाविधि है, हमने कहा पूरे भारत को इसका इंतजार होता है, बड़ी बेसब्री से इसका इंतजार। और अगर ये मान लीजिए कि न आए, ठीक है, तो बहुत नुकसान हमने कहा आपको होता है। तो मानसून एक प्रकार से आप कह लीजिए तो एक सूत्र में बांधने का भी काम करता है, यानी भारत को एक सूत्र में, तो आप समझिएगा, अगर समझना है तो बहुत आगे तक चले जाएँ। हमने कहा भारत, मानसून भारत को एक सूत्र में पिरोने का भी काम करता है, क्योंकि एक ऐसा मेहमान है मानसून कि सबको इंतजार है। तो मान लीजिए कोई ऐसा मेहमान हो जिसको हर व्यक्ति को इंतजार, जिसका हर व्यक्ति को इंतजार हो, तो जाहिर सी बात है कॉमन टाइप का कोई फ्रेंड समझिए, तो एक एकीकरण का भी काम करता है, कहीं न कहीं क्या है, जोड़ने का भी काम करता है, ठीक। भारत की इस विविधता को, तमाम सारी चीज़ों को एकता, एकता में जोड़ने का भी काम करता है। तो ये भी बहुत महत्वपूर्ण एक पक्ष है इसका, ठीक है। और हमने कहा बाकी सांस्कृतिक और समाज, संस्कृति समाज को प्रभावित करता ही है। तो मानसून बहुत क्या है, मल्टी डायमेंशनल आप देख रहे हैं, एक प्रकार का क्या है, बहुआयामी एक प्रकार का मुद्दा है, ठीक। अब इसमें आप देखिए कि इतनी बातें हैं, ये तो एक संदर्भ समझने के लिए। अब आते हैं सामान्य से कठिन की तरफ चलते हैं। सिंपल अगर आप समझ देखें, देखते रहिए, देखते रहिए, चलते रहिए। हमने कहा आज के बाद मानसून से दिक्कत नहीं आएगी, सामान्य भाषा में आप इन चीज़ों को पढ़िए। अब अगर सामान्य आपसे कहें, एकदम सामान्य संदर्भ में, तो ये तो हो गई कुछ विश्लेषण के लिए आपको बताया था कुछ चीज़ें। बाकी अगर सामान्य आप देखें तो मानसून जो है आपका, अब कहते हैं ये शब्द जो है वो अरबी भाषा के मौसम से लिया गया था, और मौसम का मतलब होता है एक विशेष प्रकार का मौसम। तो चूंकि पहले अरब से यात्रा वगैरह होती थी और अरब, अरब से व्यापार भी होता था, तो अरबी जो व्यापारी हैं या अरब, अरबी जो हैं, उनसे आप देखिए कि वो देखते थे वो तटों के उनसे, यानी बंग अरब सागर के से भारत की तरफ, अरब सागर से भारत की तरफ जो है हवाएं चलती थी, ठीक है, खासकर गर्मियों में अरब सागर से भारत की तरफ हवाएं चलती थी, तो वो एक विशेष प्रकार का मौसम क्रिएट करती थी। तो हमने कहा इसीलिए जो है अरबी भाषा में इसको मौसम शब्द है, ये मौसम एक विशेष प्रकार का मौसम, उसी से क्या है मानसून की उत्पत्ति मानी जाती है, ये मानसून उसी से लिया गया। अब इसका मतलब क्या है, एक, एक विशेष प्रकार की जलवायु। इसका मतलब क्या है कि जो मानसून है वो एक विशेष प्रकार की जलवायु, एक विशेष प्रकार की जलवायु। अब यहाँ प्रश्न उठता है कि आखिर एक विशेष प्रकार की जलवायु कैसे है ये, ठीक है ना।
एक विशेष प्रकार की जलवायु कैसे है ये, क्यों विशेष प्रकार की, ठीक, और कहां कहां, क्या केवल भारतीय उपमहाद्वीप में या भारत में ही आती है और भी जगहों को प्रभावित करती है? तो आपको आइए हम ले चलते हैं और बताते हैं कि क्यों विशेष है। देखिए हमने कहा ना कि आज के बाद मानसून में दिक्कत नहीं आएगी आपको, ठीक है, मैं भी आज नहीं कंप्लीट हो पाएगा ये, कल भी चलेगा, लेकिन आप समझिएगा पूरी चीज़ों को तो कभी आपको कोई दिक्कत नहीं आए, क्योंकि ये बहुत कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन एरिया है, ठीक है। और आप कोई भी एग्जाम अगर प्री पास भी करते हैं तो प्री में भी कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन आते हैं, फैक्चुअल तो आते ही हैं। और आप जाहिर सी बात, आपका उद्देश्य केवल प्री पास करना थोड़ी है कि केवल प्री पास करके कौन सा क्या मेडल मिल जाएगा आपको। अल्टीमेटली आपका उद्देश्य होना चाहिए कोई एग्जाम को अंतिम रूप से पास करना। तो उसमें अगर आपको चीज़ों की सही समझ विकसित नहीं होगी तो फिर मेंस में जाके फेल हो जाएंगे, तो कोई तात्पर्य नहीं। इसलिए पढ़ाई ऐसा नहीं केवल केवल प्री का मतलब आप जो आपकी प्रवृत्ति है कि केवल फैक्ट रट लेना, फैक्ट पढ़िए रटिए, कौन रोक रहा है, लेकिन उसके साथ साथ जो कॉन्सेप्चुअल जो चीज़ें हैं, ठीक है ना, अपनी बौद्धिकता को थोड़ा बढ़ाइए, जो कॉन्सेप्ट्स हैं उनको चीज़ों को थोड़ा समझने का प्रयास करेंगे, आपके लिए क्या होगा, लाभकारी, लाभकारी होगा। तो चलिए हम एक एक करके आसान से आपको ले चल रहे हैं उधर की तरफ। हमने बताया सामान्य चीज़ें। अब हमने कहा एक विशेष प्रकार की जलवायु, तो विशेष प्रकार की जलवायु में आप देखिए एक लक्षण है कि क्या लक्षण है कि इसमें क्या है, पवनों की दिशा में ऋतुवत परिवर्तन होता है। इसमें आप क्या देखेंगे, कह सकते हैं कि इसमें पवनों की दिशा में, पवनों की दिशा में ऋतुवत परिवर्तन होता है, ऋतुवत परिवर्तन देखा जाता है, ठीक है। There is a seasonal change in wind direction. क्या बोले, there is a seasonal change in wind direction. तो पवनों की दिशा में ऋतुवत, इसका मतलब इसीलिए विशेष है, ये ऐसी और किसी जलवायु में ये लक्षण नहीं है। ये ऋतुओं के हिसाब से, यानी सर्दी में हो, अभी गर्मी में देखेंगे आप तो दक्षिण पश्चिम मानसून आप कहते हैं, क्या कहते हैं, दक्षिण पश्चिम। तो दक्षिण पश्चिम का मतलब क्या है कि पवनें दक्षिण पश्चिम से आगे बढ़ रही हैं, तो दक्षिण पश्चिम से किधर जाएंगी, अगर आप देखिए दिशा तो देखिए ये होता है नॉर्थ, साउथ, ईस्ट, वेस्ट। अब देखिए मैप में हमेशा नॉर्थ को उत्तर ऐसे, जो नॉर्थ होता है उसको इधर की तरफ, ऊपर की तरफ ऐसे दर्शाया जाता है। कारण क्या है, जो मैग्नेटिक कंपास है, चुंबकीय जो आप कंपास है, उसमें देखिए हमेशा नॉर्थ को इधर की तरफ ही वो इंडिकेट करता है, इसीलिए आप देखिए मैप में हमेशा नॉर्थ को ऐसे दिखाया जाता है ऊपर, दक्षिण की इधर नीचे की तरफ आप देखिए साउथ, इधर आप देखिए आपका जो दाहिना हाथ है इधर ईस्ट, आपका जो बायां हाथ है उधर वेस्ट। तो हमने कहा जैसे साउथ वेस्ट, देखिए अब डायरेक्शन क्या है, ये ऐसे पवन जिधर से आती है वही उसकी दिशा होती है। तो अगर हमने कह दिया या किसी ने कह दिया कि भाई दक्षिण पश्चिम मानसून, तो इसका मतलब ये पवनें किधर से आ रही हैं, दक्षिण पश्चिम की तरफ से आ रही हैं। कब, गर्मियों में। और इसी को कोई कह दे आपको दोबारा आप कहते हैं सर्दियों में, ये देखिए ऐसे उत्तर पूर्वी मानसून, इतना तो आपने सुना होगा। तो उत्तर पूर्वी मानसून का मतलब कि पौने सर्दियों में उत्तर पूरब की तरफ से चल रही हैं। तो ये कैसे संभव हुआ भाई? ये क्या फेनामेना है कि सर्दी में दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूरब की तरफ हवा जा रही है और उसके बाद फिर सर्दी में हमने कहा गर्मी में, गर्मी में दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूरब की तरफ जा रही है और सर्दी में उत्तर पूरब से, यानी पूरा डायरेक्शन ही चेंज हो गया। अगर ऐसे आप देखें तो पूरा का पूरा 180 डिग्री चेंज हो गया। ठीक है, पहले इधर से इधर जा रही थी, फिर इधर से इधर आ रही। तो ये जो डायरेक्शनल चेंज है सर्दी और गर्मी में, ये क्यों उत्पन्न हुआ, यही विशेषता है। तो अगर आपसे कोई एक सेंटेंस में पूछे कि सबसे पिकुलियर कैरेक्टरिस्टिक, सबसे प्रमुख विशेषता क्या है मानसूनी पवनों की, तो आप कहेंगे कि इनमें जो पवनों की दिशा है उसमें मौसमी व्युत्क्रमण होता है। गर्मी के समय ये दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूरब की ओर और सर्दी के समय उत्तर पूरब से दक्षिण पश्चिम की तरफ चलती है। ठीक है, ये विशेषता। अब इसका क्या कारण है हम लोग देखेंगे। ठीक है, आगे अभी एक एक करके सारी बातें देखेंगे। मूल तौर पर तो आप इतना जानते ही होंगे, नहीं जानते हैं तो इसको जानना चाहिए आपको कि पवन हमेशा हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ चलती, पवन हमेशा हाई प्रेशर से उच्च वायुदाब से निम्न वायुदाब की तरफ चलती। तो जाहिर सी बात है, इसका मतलब कि गर्मी में कोई एक ऐसा सिस्टम बनता है, आप देखिए गर्मी वाला है नंबर एक गर्मी, नंबर दो इधर वाला सर्दी। इसका मतलब गर्मी में कोई ऐसा सिस्टम बनता है जिसमें हाई प्रेशर सागर की तरफ है, दक्षिण पश्चिम क्या है, अरब सागर, हिंद महासागर कहिए। तो गर्मी में इसका मतलब कोई ऐसा सिस्टम होता है कि हिंद महासागर या अरब सागर, हिंद महासागर, बंगाल खाड़ी, मतलब हिंद महासागर में हाई प्रेशर की कंडीशन होती है, जबकि जो स्थलीय भाग हमारा लैंड एरिया है वहां क्या है, लो प्रेशर उत्पन्न होता है। जबकि जो सर्दी होता है, सर्दी में, सर्दियों में जो भारतीय उपमहाद्वीप या स्थल भाग है इस क्षेत्र में आप कहेंगे वहां हाई प्रेशर होगा और सागर की तरफ लो प्रेशर होगा, तभी तो हवा वापस जाएगी हाई से लो की तरफ। तो this particular phenomena happens due to differential heating of land and water. तो इसका मतलब ये जो क्रियाविधि हो, हो रही है ये मुख्यतः हमने कहा स्थल और जल के विभिन्न प्रकार के जो उसमें यानी तापी जो डिफरेंशियल हीटिंग है, यानी दोनों में जो ताप, ताप का क्रम होगा, ठीक है, दोनों में दोनों के जो गर्म होने की जो अब देखिए तापीय जो गतिविधि होगी वो अलग-अलग प्रकार की होगी। देखिए हमेशा याद रखिएगा स्थल क्या है, स्थल की विशिष्ट उष्मा कम है, स्पेसिफिक हीट कम है। स्थल क्या होगा, तेजी से गर्म होगा, तेजी से ठंडा हो जाएगा। और जो सागर क्या है, सागर की विशिष्ट उष्मा अधिक होती, तो सागर क्या होगा, धीरे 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 ठंडा होगा, गर्म होगा और धीरे धीरे ठंडा भी होगा। तो स्थल तेज़ी से गर्म और तेज़ी से ठंडा होता हो जाता है, जबकि हमने कहा जो सागर भाग है, जल भाग, विस्तृत जो सागर हैं, वो धीरे धीरे गर्म होंगे और धीरे धीरे ठंडे भी होंगे। तो यहाँ आप देखेंगे तापमान में अंतर आपको गर्मी और ठंडी में आप देखिए इन एरिया में। तो इसीलिए मैंने कहा कि एक विशेष जलवायु क्यों है, उसको भौगोलिक दशा देखेंगे आपको तो समझ में आएगा, उसको भौगोलिक दशा आप देखेंगे तो समझ में आएगा। चलिए एक सिंपल सा मैप लेकर वर्ल्ड का और देखने का प्रयास करते हैं। एक सिंपल वर्ल्ड का मैप ले लेते हैं और देखने का प्रयास करते हैं। आइए देखिए, समझिएगा, मैप दिखाई दे रहा है। आप एटलस भी लेकर बैठ सकते हैं, एटलस भी लेकर बैठ सकते हैं और बाकी इसको देखते रहिए, ठीक है ना, इसको देखते रहिए एटलस भी लेकर। आप देखिए इधर की तरफ ये अफ्रीका है, आपका अफ्रीका, इधर अरब पेनिनसुला, यहाँ से देखिए वापस आए ईरान और ये पाकिस्तान, इधर ये देखिए, ये आपको समझने के लिए ताकि आप क्लियर समझ लें। इधर इंडोनेशिया वगैरह, सुमात्रा, जावा द्वीप, ठीक है, ये सब हो। चलिए ये वाला पूरा इंडो चाइना पेनिनसुला, हिंद चीन प्रायद्वीप, ये पूरा है। वियतनाम, लाओस, कंबोडिया, थाईलैंड, ये सब जो एरिया है आपका देखिए। देखिए ये भारत, इधर आपका ऑस्ट्रेलिया, समझिएगा। अब अगर आप ध्यान से देखें, देखिए हमने कहा क्या, वैसे तो आप देखिए जो जलवायु है मानसूनी, वो जलवायु हमने कहा पूरा ये भारतीय महा, उपमहाद्वीप पर, उसमें पाकिस्तान, इंडिया, नेपाल, भूटान, ठीक है, श्रीलंका, ये सब बांग्लादेश सभी आ जाते हैं। तो भारतीय उपमहाद्वीप, हमने कहा ये भारतीय उपमहाद्वीप की एक विशेष जलवायु, ये क्षेत्र आप देखिए ध्यान से, मतलब इसी क्षेत्र में, हालाँकि आप जानते हैं इसके साथ साथ ये पूरा और किस क्षेत्र में, इंडो चाइना पेनिनसुला या हिंद चीन प्रायद्वीप जिसको हम कह रहे हैं, हिंद चीन प्रायद्वीप, यही थाईलैंड, वियतनाम हमने कहा, कंबोडिया, लाओस, ये सब एरिया। उसके साथ साथ इधर आप देखिए साउथ ईस्ट चीन यानी दक्षिण पूर्वी चीन तक आप देखिए जो द्वीप समूह है ये सब इंडोनेशिया वगैरह, इसमें भी।
ऑस्ट्रेलिया के उत्तरी भाग में, northern part of Australia, Australia के उत्तरी भाग में भी इसका प्रभाव। इसके साथ साथ आप देखिए अफ्रीका में भी जो है, अफ्रीका जो कॉन्टिनेंट है, अफ्रीका कॉन्टिनेंट में भी क्या है, जो विषुवत रेखी क्षेत्र हैं वहाँ कुछ विषुवत रेखी क्षेत्रों के आसपास, ठीक है। आप यहाँ देखिए जो दक्षिण अमेरिका है, इसमें जो विषुवत रेखी क्षेत्र के आसपास के निकट के कुछ क्षेत्रों में, यहाँ आप देखिए ये कहा जाता है कि अमेरिका के दक्षिण पूर्वी भाग में, अमेरिका या जो मैक्सिको की खाड़ी वाला, मैक्सिको की खाड़ी वाला क्षेत्र है, यहाँ भी तो मानसूनी जलवायु का हमने कहा प्रभाव तो इतने, मतलब ये अलग अलग क्षेत्रों में आप देखिए कई जगहों पर पाया जाता है, लेकिन जो मूल रूप से है मानसूनी जलवायु का सबसे बेहतर जो प्रभाव वो आप देखेंगे इसी भारतीय उपमहाद्वीप क्षेत्र में, ठीक है। तो इसीलिए हमने कहा विशेष प्रकार की जलवायु है। अब इसमें आप देखिए ध्यान से इसकी स्थिति क्या है, क्यों यहाँ ये पाया जाता है। देखिए यहाँ अटलांटिक महासागर है पूरा खुला हुआ, उत्तर में कोई दिक्कत नहीं, प्रशांत महासागर भी। हिंद महासागर की स्थिति देखिए अलग, हमने अभी आपको बताया स्थल और जल में गर्म होने की जो क्रियाविधि, उसमें स्थल तेजी से गर्म तेजी से ठंडा होगा, और जो आपका जल है धीरे धीरे गर्म और धीरे धीरे ठंडा होगा। तो अब आप देखिए इस क्षेत्र में अगर आप पर्टिकुलर देखें तो हिंद महासागर, देखिए पूरा हिंद महासागर, अरेबियन सी, बंगाल की खाड़ी, दो शाखा है इसकी उत्तर में, और लगभग 25 डिग्री अक्षांश से 25 डिग्री उत्तरी अक्षांश के आसपास, लगभग 25 डिग्री उत्तरी अक्षांश के आसपास। आशीष कुमार जी अभी आ रहे हैं क्या? आशीष जी आप गुड इवनिंग कह रहे हैं, अभी आप इतने अभी आ रहे हैं, आप बहुत लेट आ रहे हैं, इसका मतलब ध्यान से सुनिए, जहां से ही आ रहे हैं वहीं से ही चर्चा तुरंत जो है चालू हो जाइए चर्चा में। मानसून पढ़ रहे हैं हम लोग, टाइम से रहा करिए आप लोग ताकि कनेक्ट रहें, चीज़ें समझ में आए आपके। हमने कहा ये देखिए, चर्चा को आगे बढ़ाते हैं। हिंद महासागर 25 डिग्री उत्तरी अक्षांश में, 25 डिग्री उत्तरी अक्षांश के आसपास ये बंद है, यानी एक अकेला ऐसा सागर है, आप देखिए प्रमुख सागरों में, जो प्रमुख सागर उसमें उत्तर से क्या है, ये स्थल भाग से पूरा घिरा है, ये ऐसा नहीं कि यहाँ पूरा गया है ध्रुव तक, तो उत्तर में ये लगभग 25 डिग्री अक्षांश से बंद हो गया। और जाहिर सी बात आप देखिए प्रायद्वीपीय भारत की स्थिति आप देख रहे हैं हिंद महासागर में, प्रायद्वीपीय भारत की स्थिति हिंद महासागर में देखिए कितने आगे तक, तो ये पूरा क्षेत्र आप देखिए उस स्थल से। और इसके बाद क्या है आप देखिए दोनों तरफ इधर आपका अफ्रीका महाद्वीप, इधर ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप, ठीक। दक्षिण की तरफ हिंद महासागर, थोड़ा सा आप देखिए क्या है हिंद महासागर। अगर आप देखेंगे तो हिंद महासागर इधर से ध्यान दीजिएगा, इधर जो केप टाउन इधर देखिए, हिंद महासागर इधर की तरफ से, ठीक है, पूर्व इधर जो पश्चिमी भाग है हिंद महासागर का, इसकी ये सीमा इधर अटलांटिक महासागर से लगभग 19 डिग्री 11 मिनट पूर्वी देशांतर से अलग होती है।
पश्चिमी भाग में हिंद महासागर, हमने कहा अटलांटिक महासागर से लगभग 19 डिग्री 11 मिनट पूर्वी देशांतर से अलग होता है। और इधर आप आ जाएँगे तो लगभग जो है एक डिग्री पूर्वी देशांतर से अलग होता है। किससे? प्रशांत और ये यहाँ ऑस्ट्रेलिया के निचले भाग में। तो ये देखिए इसकी एक विशेष स्थिति है, उत्तर में ये घिरा हुआ है बेचारा गर्म स्थल भागों से। और इस पूरे क्षेत्र में आप देखिए, ये देखिए इक्वेटर, आप देखिए इक्वेटर है। तो ये जो पूरा आप क्षेत्र देख रहे हैं, ये वाला, ये एक अलग प्रकार का क्षेत्र ही है। तो जैसे मान लीजिए एक सामान्य तौर पर अगर आप देखें एकदम सामान्य, तो सामान्य तौर पर देखेंगे आप तो एक तापीय सिद्धांत है। तापीय सिद्धांत हेली ने दिया था, हेली। उसमें आप सिंपल देख लीजिए क्या होता है। जैसे हमने आपको बताया कि पवन चलती है हाई प्रेशर से लो प्रेशर की ओर, ठीक है। अब जैसे मान लीजिए गर्मियों का समय हुआ, साधारण बात, तो आप देख रहे हैं गर्मियों का समय हो गया। अब ये स्थल जल एक दूसरे से कनेक्ट हैं, दिखाई दे रहे हैं। तो गर्मियों का जब समय आया तो गर्मियों में क्या होगा, आप जानते हैं गर्मियों में तापमान क्या होगा, स्थल बहुत तेजी से गर्म होगा, सूर्य का जब उत्तरायण होगा, आप समझिए सूर्य का उत्तरायण का मतलब कि सूर्य, आप देखिए उत्तरायण दक्षिणायन, सूर्य आप जानते हैं सूर्य की दक्षिणी सीमा कहाँ तक है, ठीक है, आगे आप पढ़ेंगे विश्व के भूगोल में, लेकिन आप सामान्यतः जानते होंगे जिसको आप कहते हैं मकर संक्रांति। जब हमारे यहाँ क्या होता है उत्तरी गोलार्ध में जब ठंडी महसूस होती है आपको मकर संक्रांति, इसका मतलब कि दक्षिण की अंतिम यात्रा कहाँ है उसकी, मकर, मकर तक, मकर रेखा तक, साढ़े तेईस डिग्री दक्षिणी अक्षांश तक वो दक्षिणायन है उसका, वहां तक अंतिम सीमा, उसके दक्षिण में नहीं जाएगा, यानी मकर रेखा के दक्षिण में सूर्य लंबवत नहीं होगा, फिर वापस आएगा इधर की तरफ। अब वहां से देखिए सूर्य का उत्तरायण चालू हुआ, ठीक है, अब सूर्य दक्षिण से क्या है उत्तर की तरफ आ रहा है सीधे सीधे, मकर रेखा से हमने कहा फिर आते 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 कहाँ, ठीक है, अब मकर रेखा पर कब ये स्थिति निर्मित हुई आप जानते हैं लगभग 22 दिसंबर को। फिर देखिए वहां से आते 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 कह लीजिए कब, ये लगभग आप देखिए 21 जून की स्थिति में, 21 जून की स्थिति में क्या है, कर्क रेखा पर लंबवत हो जाता है। 21 जून की स्थिति में कर्क रेखा पर लंबवत हो जाता है। जबकि आप जानते हैं कि लगभग 21 मार्च की स्थिति में ये क्या है, किसको क्रॉस कर देता है, कहां से, इक्वेटर को क्रॉस करके। तो कुल मिलाकर आप देखिए कि सूर्य का उत्तरायण यानी सूर्य जब उत्तर की तरफ आएगा, यानी उत्तरी गोलार्ध में जब उसकी किरणें लंबवत होने लगेंगी, तो उत्तर में ये स्थल भाग बहुत तेजी से गर्म होगा, और जब स्थल भाग गर्म होगा तो यहाँ बनेगा क्या, लो प्रेशर, ध्यान दीजिएगा, यहाँ बनेगा निम्न वायुदाब गर्मियों में। और उसकी तुलना में सागर हमने कहा धीरे धीरे ठंडा होगा, मतलब धीरे धीरे ये गर्म होता है, धीरे धीरे ठंडा भी।